सबसे कमाल की चीज किसी भी वेब सीरीज या फिल्म के लिए क्या होती है, दैट उसकी कहानी सच ना होते हुए भी लोग उसमें दिखाए गए कैरेक्टर्स को असली मान लें और फिर उनमें से कोई हट जाए तो ऐसा लगे जैसे कोई अपना चला गया हो। The bond, the connection, ये चीज किसी भी शो को रातों रात जीरो से हीरो बना देती है। समझने वाले समझ गए होंगे, बात यहाँ पे money heist की हो रही है, एक ऐसी वेब सीरीज जिसको ओरिजिनली सिर्फ दो पार्ट्स तक बनना था। Then Berlin नाम का जादू हुआ and here we are, fifth season आ गया है शो का बॉस। वन लाइन review दिमाग को साइड में रखिए एंड सीरीज को सिर्फ आंख और दिल से देखिए। सोचा नहीं होगा लेकिन इस बार emotions is greater than action plus खून खराबा, पैसा एंड टाइम दोनों वसूल होगा, ये गारंटी है मेरी। चेस खेला है कभी? हाँ, तो सेम उसी स्टाइल में इस सीजन को आगे बढ़ाया गया है। चेकमेट की तैयारी है। एक साइड professor एंड टीम तो दूसरी तरफ पूरी गवर्नमेंट बैठी है स्पेन की। चैलेंज इस बार पार्ट्स में है। एक तरफ professor is facing दिमाग से साइको एंड वेरी खतरनाक अलिसिया मैडम, तो दूसरी तरफ बैंक के अंदर घायल, broken, scared and hopeless team का पंगा है मिलिट्री फोर्सेस से। चलो ये सब तो संभाल भी लेते, बट बैकग्राउंड में आर्तुरो का दिमाग चल रहा है आइंस्टाइन से भी तेज। कुछ ऐसा करेगा ये बंदा दैट नफरत का मीटर वो सारी लिमिट्स क्रॉस करके ब्लास्ट हो जाएगा। मन करेगा स्क्रीन में घुस के मारो इसको। प्लस मेन स्टोरी के पैरेलल we have Berlin की हिस्ट्री, जिसमें एक अलग ही हाइस्ट चल रहा है, interesting and very thrilling type का। और पांच एपिसोड्स के सेंटर में सिर्फ एक क्वेश्चन है, फ्रीडम या रिवेंज, दोनों में से ज्यादा जरूरी professor एंड टीम के लिए आखिर है क्या? फॉर Nairobi या फॉर फ्यूचर, किसको सिलेक्ट करेंगे ये लोग? डायरेक्ट मेन क्वेश्चन पे आती हूँ, वाई, क्यों देखें इस शो को? Answer, for fans it's all about emotions. लेकिन जो कंटेंट के लिए शो देखते हैं बॉस, फॉर चार घंटे you have excitement, thrill and suspense का deadly trio to handle. Screen play है एकदम अनप्रिडिक्टेबल, अगला सीन कैसे शुरू होगा एंड कैसे खत्म, you have zero idea. Makers हर बार करेंगे आपको सरप्राइज, कभी दिल टूटेगा तो कभी दिमाग उलझ जाएगा, बट ट्विस्ट एंड टर्न्स बहुत सारे मिलेंगे। शो की इंटेंसिटी इस बार चली गई है एकदम नेक्स्ट लेवल पे, फिर चाहे वो आर पार वाला एक्शन हो, professor एंड अलीसिया के बीच पागलपन का कॉम्पिटिशन या सिर्फ पावरफुल वन लाइनर्स। ये सिर्फ हाइस्ट नहीं वॉर है, you can literally feel everything. And the best part, हम सबने सोचा था that Money Heist is leading towards the finish line, the end, लेकिन मेकर्स यहाँ भी खेल गए हमारे साथ। एक्चुअली स्टोरी को घुमा दिया है इन्होंने रिवर्स में एंड सब कुछ एपिसोड नंबर वन की तरफ बढ़ रहा है, the beginning. कमाल का नरेशन है boss in the magical voice of Tokyo, एक पूरी जर्नी एक्सपीरियंस करने को मिलेगी। शो का एक्स फैक्टर है इस बार बराबरी between the heroes and the villains, मतलब professor एंड टीम के लिए कुछ भी इजी नहीं है। बहुत सारे ऐसे मोमेंट्स आते हैं जब नेगेटिव कैरेक्टर टेक्स ओवर। इसकी वजह से होता यह है दैट आपका दिमाग पूरे चार घंटे रहता है बिजी। इसके साथ क्या होगा, वो कैसे बचेगा, बचेगा भी या नहीं, कंटिन्यूस थॉट्स आते रहेंगे दिमाग में। ये शायद किसी भी सीरीज के सबसे तेज भागने वाले पांच एपिसोड्स होंगे जहां लिटरली एक सेकेंड के लिए भी सांस लेने का मौका नहीं मिलेगा। बट सबसे शॉकिंग है the climax, ये तो एकदम आउट ऑफ सिलेबस हो गया सर जी, मतलब क्या फील करना है, कैसे करना है, समझ ही नहीं आएगा।
We were not ready for this Netflix भैया ने दिल और दिमाग दोनों की कर दी ऐसी की तैसी। एंड इसी वजह से season 5 का पार्ट वन बनेगा काफी बड़ी सक्सेस बिकॉज लिटरली हमें दिसंबर के लिए अभी से एक्साइट कर रहा है। पार्ट टू में क्या होगा हम सब आज से ही जानना चाहते हैं। मेकर्स की स्ट्रेटेजी निकली एकदम successful. And last but not the least show का जो एनवायरनमेंट है सस्पेंसफुल डार्क म्यूजिक, उस पर गन्स की नॉन स्टॉप आवाजें एंड लाइफ एंड डेथ के बीच फंसे कुछ लोगों की मैडनेस, सिर्फ ये तीन चीजें ही काफी हैं टू अट्रैक्ट ऑडियंस को मैग्नेट की तरह। उस पर बोनस है very very clever and smart level की राइटिंग। एक तरफ किसी नेगेटिव कैरेक्टर को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना, तो दूसरी तरफ कोई नॉर्मल बंदा जो एक्चुअली में सिर्फ एक हॉस्टेज था उसको मोस्ट हेटेड ऑफ ऑल बनाना। money heist के राइटर्स दिमाग से खेलने में है हंड्रेड परसेंट एक्सपर्ट। तो यार मेरी तरफ से money heist season 5 volume 1 को मिलेंगे पांच में से साढ़े चार स्टार्स। एक स्टार तो ये एंडिंग की जगह स्टार्टिंग की तरफ ले जाने वाला creative idea, reverse story telling उसके लिए। एक स्टार एक प्योर Action-Thriller शो का एक्स फैक्टर, मारधाड़ या सस्पेंस नहीं बल्कि इमोशंस को बनाना, उसके लिए चाहिए presence of mind and show का क्लाइमैक्स है उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल, जहां चोट सबसे ज्यादा लगे वहीं पे अटैक कर दिया दिल पे। एक स्टार स्क्रीन प्ले को पूरे पांच एपिसोड्स तक अनप्रिडिक्टेबल, सस्पेंसफुल एंड फास्ट तरीके से चलाना कोई नॉर्मल बात नहीं है। डायरेक्टर साहब आपके टैलेंट को मेरी तरफ से सल्यूट। एक स्टार ये चेकमेट वाले नरेशन स्टाइल के लिए, बहुत रेयर होते हैं वो शोज जहां मेकर्स उठाते हैं रिस्क विलन को हीरो से ज्यादा पावरफुल दिखाने का। इससे हो जाती है ऑडियंस पैनिक एंड अगला सीजन देखने को बेचैन। और हाफ स्टार डिक्शनरी में मौजूद एड्रेनलिन रश नाम का जो शब्द है उससे रियलिटी में मुलाकात कराने के लिए। थ्रिल, एक्साइटमेंट, सस्पेंस, डर, प्यार, पांच एपिसोड्स, पांच स्टेजेस, मिशन सक्सेसफुल। बात करूं नेगेटिव्स की तो हाफ स्टार कटेगा एक्चुअली season 5 में काफी वीक स्टोरी लाइन पोर्ट्रे करने के लिए। मतलब एपिसोड 1 से 5 तक कुछ खास हुआ नहीं मेन कहानी में, साइड में बहुत कुछ हुआ लेकिन एक प्रॉपर कहानी वो है थोड़ी सी मिसिंग। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.